Hello guys, welcome to a new vlog. आज हम लोग आपको CHAR DHAM namchi का एक डिटेल डिजिटल टूर करवाने जा रहे हैं। namchi सिटी से CHAR DHAM तक का डिस्टेंस है अप्रॉक्सीमेटली फाइव किलोमीटर्स और नियर अबाउट ट्वेंटी मिनट्स तक लगता है इस जर्नी में। अभी हम लोग CHAR DHAM की तरफ जा रहे हैं। ये पूरा हिली रोड्स है।
और ये रास्ता भी फॉग से ढका हुआ है।
और फाइनली अभी हम लोग CHAR DHAM में एंटर हो रहे हैं। यहाँ पर आपको फिफ्टी रुपीज़ पे करना होगा कार पार्किंग के लिए। और ये है CHAR DHAM का कार पार्किंग एरिया। इससे आगे आपको चल के जाना होगा। यहाँ से आपको एंट्री टिकट करवाना होगा। CHAR DHAM का एंट्री फीस है फिफ्टी रुपीज़ पर पर्सन। CHAR DHAM एक ऐसा जगह है जहाँ पर आप CHAR DHAM circuit के हर एक टेम्पल को दर्शन कर पाएंगे। यहाँ पर हर एक टेम्पल का रेप्लिका बना हुआ है। यहाँ से आपको विदाउट शूज़ जाना होगा। यहाँ पर शू रखने के लिए अलग स्टैंड भी रखा गया है।
तो चलिए अभी इस गेट से एंट्री करते हैं और आपको आगे का टूर करवाते हैं।
CHAR DHAM को दो हज़ार ग्यारह में ओपन किया गया था। इसको बनवाने का मोटिव था CHAR DHAM के हर एक टेम्पल को एक जगह लाना। इस जगह को बहुत ही अच्छे से डेकोरेट किया गया है। यहाँ पर एंटर होते ही आप एक स्पिरिचुअल एटमॉस्फेयर को अच्छे से महसूस कर पाएंगे।
सामने अभी पूरा फॉग से ढका हुआ है। चलिए देखते हैं आगे मौसम साफ होता है या नहीं।
यहाँ के कोई भी टेम्पल्स में कैमरा अलाउड नहीं है, तो मैं आपको किसी के टेम्पल का इंटीरियर नहीं दिखा सकती।
और फाइनली अभी मौसम थोड़ा साफ हुआ और देखिए अभी शिव statue एकदम क्लियरली दिख रहा है। ये है बद्रीनाथ धाम। यहाँ पर आपको लगेगा कि आप सच में बद्रीनाथ धाम टेम्पल में हैं। ये है रामेश्वरम टेम्पल
सामने ये जो टेम्पल है ये है सोमनाथ टेम्पल।
और ये है साई बाबा टेम्पल। तो इसी के साथ ये CHAR DHAM दर्शन यहीं समाप्त होता है। आशा करता हूँ कि आपको ये शॉर्ट वीडियो पसंद आया और आपको ये डिजिटल CHAR DHAM दर्शन करके अच्छा लगा। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा और इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिए। मिलते हैं बहुत ही जल्द नेक्स्ट व्लॉग के साथ। Until that, peace.